Hello everybody. Hello everybody. Welcome to Civilstap Himachal. Kindly confirm student, am I audible or not? एक बार कंफर्म कर दें स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में। हेलो एवरीबॉडी, सुन पा रहे हैं कि नहीं, एक बार कंफर्म कर दें स्टूडेंट्स। चलिए स्टूडेंट शुरू करेंगे आज का सेशन। चलिए ऑडिबल हूं तो अच्छी बात है students. So welcome all of you in our one year current affairs revision session students, जो स्पेशली हमने स्टार्ट किया उन विद्यार्थियों के लिए जो इस बार HPAS एग्जाम का प्रीलिम्स अटेम्प्ट लेने वाले हैं। साथ ही साथ बाकी स्टूडेंट भी हैं इन सेशंस को अटेंड कर सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा सेशन के साथ जुड़ जाएं student. Today we are going to discuss environment and biodiversity section student. काफी सवाल जो हैं आपके तकरीबन एक साल से संबंधित, उनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। हमारे ऑलरेडी पांच सेशन हो चुके हैं, आज ये सिक्स सेशन है जिसमें हम इंपॉर्टेंट सवाल डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सभी का स्वागत है स्टूडेंट इस सेशन में, जुड़ जाएं इस सेशन के साथ, आपकी presence is very important. So let us start today session from question number one students. Good morning, good morning Govinda, Sheetal, Akshay, Priya, Amit, Pahadi blog, Gaurav, Lavisha, Rinku, सभी का स्वागत है। ठीक है, तो पहला सवाल स्क्रीन पर है स्टूडेंट आपके। Banded royal that was seen in news recently belongs to which species? Option A snake, B butterfly, C frog, D turtle. Question number one student आपकी स्क्रीन पे है, आंसर करेंगे। राम राम अमित जी, अक्षय कपूर, सभी का स्वागत है स्टूडेंट। ज्यादा से ज्यादा सेशन के साथ जुड़े आप। आंसर करेंगे स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे है, ब्रांडेड रॉयल। सो स्टूडेंट सही आंसर जो है वो है B butterfly. Banded royal is basically the species of a butterfly students. ठीक है, खबरों में रही है अभी, उस पर चर्चा करते हैं क्यों खबरों में रही है। सो ये रेयर स्पीसीज है ब्रांडेड रॉयल, जो कि नीलगिरी हिल्स, नीलगिरी हिल्स और कोटगिरी हिल्स जो है आपकी, वहां पर ये पाई जाती हैं। बट रिसेंटली क्या है, खबरों में इसलिए रही, तकरीबन तकरीबन कह सकते हैं लास्ट इसे देखा गया था 1888 में। जीएफ हैम्सन ने अपनी एक रिसर्च प्रस्तुत की थी जिसमें इसका इस आपके ब्रांडेड रॉयल का जिक्र था। उसके बाद से इसे देखा ही नहीं गया इस रीजन में। So finally it has been found. अगर स्पीसीज की बात करें स्टूडेंट, ठीक है, तो ये बटरफ्लाई तमिलनाडु क्षेत्र में पाई जाती है एंड लाइसनिड स्पीसीज से इसका संबंध है।
क्लियर है स्टूडेंट? चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। Question number two, as per a recent study, as per the recent study, habitat of which species has been, has been estimated to decline by 2050 due to climate change? Option A, Gangetic dolphin, B, Bengal tiger, C, Himalayan brown tiger bear, D, Great Indian bustard. हाँ जी स्टूडेंट्स, 2050 तक कौन सा इसमें से जो है विलुप्त हो जाएगा बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज? तो सही आंसर स्टूडेंट सी है, जिन जिन का आंसर सी है बिल्कुल सही है, हिमालयन ब्राउन बेयर स्टूडेंट। ठीक है, तो अभी एक रिपोर्ट प्रेजेंट की है, ठीक है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साइंटिस्ट द्वारा, और कहा है कि भाई जो जिस प्रकार से मेल्ट हो रहे हैं हमारे हिमालयन क्षेत्र जो है, जिस प्रकार से जिस तेजी से मेल्ट हो रहा है because of climate change, तो जो उनका नेचुरल हैबिटेट है ब्राउन बेयर्स का, ठीक है, स्पेशली ये जो हिमा-, हिमालयन बेल्ट है, नेपाल, इंडिया, भूटान, ठीक है, even upper part of Pakistan, वहाँ पर भी ये प्रजाति पाई जाती है। लेकिन जिस तेजी से इनका हैबिटेट रीजन खतर, अ, अ, खत्म हो रहा है, सो आने वाले सालों में ये माना जा रहा है कि 2050 तक जो है ये कंप्लीटली विलुप्त हो जाएँगे। एंड फाइनली इस रिपोर्ट में, सर्वे में यह भी कहा गया कि finally we need to made up some plans कि किस प्रकार से ब्राउन बेयर को सेव किया जा सकता है, इनके जो नेचुरल हैबिटेट क्षेत्र हैं उनको बचाया जा सकता है। ठीक है, so conserve the Himalayan brown bear जो है इस पर डिस्कशन किया गया। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने है। हाँ जी स्टूडेंट, ब्राउन बेयर, जी जी हिमालयन ब्राउन, बिल्कुल सही। So question number 3, which Indian state has issued warning against hunting of migratory bird, especially Amur falcons? Himachal Pradesh, Tripura, C West Bengal and D Odisha. हाँ जी स्टूडेंट्स, अमूर फैल्कन्स की बात हो रही है। हाँ जी पहाड़ी block ji, due to melting of snow. देखिए हैबिटेट रीजन ही नहीं रहेगा, बर्फ में ये लोग ये रहते हैं जीव, अगर हैबिटेट रीजन ही इनका खतरे में है तो फिर ऑब्वियसली विलुप्त तो होंगे ही ना। तो स्टूडेंट बी जिन जिन का आंसर है Tripura, B is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 का स्टूडेंट त्रिपुरा जो है ये सही आंसर है। धीरज जसवा, अ, जम्वाल एचपी बता रहे हैं, नेहा शर्मा, सभी का आंसर जो है वो ए आ रहा है एचपी, लेकिन स्टूडेंट त्रिपुरा जो है वो बिल्कुल सही है, एचपी नहीं है। थोड़ा सा मैं अमूर फैल्कन्स के कंटेक्स्ट में बात करना चाहूँगा स्टूडेंट, बहुत ही सुंदर ये आपका बर्ड है। इसका अगर हम कहें ओरिजिन एंड प्लेस तो ये आपका एमूर यहाँ पर रिवर है student, which also may create boundary between China and Russia. और यहाँ पर इनका नेचुरल हैबिटेट रीजन है। यहाँ से ये विंटर्स में उड़ते हैं, फ्लाइट लेते हैं, and the northern, northern eastern part of India, यहाँ पर ये जो है कुछ समय रहते हैं, कुछ समय व्यत-, व्यतीत करते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल ये आपका बर्ड है। इसकी जो बीक होती है वो आप इमेज में भी देख सकते हैं, ठीक है। इसकी बीक ऑरेंज कलर की होती है इस फैल्कन की। तो और यहाँ से फर्दर जो है ये जिम्बाब्वे और तस्मानिया क्षेत्र जो है आपका, अ, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का, यहाँ पर ये फ्लाइट लेते हैं, ठीक है। तो such, uh, long flight they have completed. तो यहाँ से कई बार स-, स-, सवाल स्टूडेंट पूछा जा सकता है कि एमूर रिवर जो, अ, सॉरी, एमूर जो फाल्कन्स हैं वो इंडिया के किस क्षेत्र में हैबिटेट करते हैं। So northern east part, specially Nagaland Tripura क्षेत्र में। तो अभी क्या है कि जब ये हैबिटेट इस क्षेत्र में करते हैं तो इनकी हंटिंग और पोचिंग के केसेस भी लगातार बढ़ते हुए दि-, अ, दिख रहे थे पिछले कुछ समय से। सो त्रिपुरा गवर्नमेंट ने स्टूडेंट इस पर जो है रोक लगाई है, वार्निंग किया है और सीवियर पनिशमेंट इसके लिए डिक्लेयर की है, ठीक है। और एमू फाल्कन स्टूडेंट जो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत भी इसे सुरक्षित रखा गया है। और त्रिपुरा से पहले ऑलरेडी नागालैंड ने इस प्रकार का जो है डिसीजन पहले ही दे दिया था, बिकॉज नागालैंड में भी जो है एमूर फाल्कन्स आते हैं। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। Question number 4। Good morning everybody, Shubham, Rinku, Piyush, सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स इस सेशन में। Question number 4, the National Green Tribunal has The National Green Tribunal has directed which state to prepare an action plan for 14 proposed elephant corridors? Option A, Tamil Nadu, B, Kerala, C, Odisha, D, Maharashtra. हाँ जी स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पर आंसर करेंगे। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी, ठीक है, नेशनल ग्रीन एक्ट के तहत 2010 में फॉर्मुलेट किए गए थे। क्या आंसर होगा student? So basically C student, Odisha is the right answer. National Green Tribunal ने ये डायरेक्ट किया है उड़ीसा गवर्नमेंट को कि भाई एलिफेंट्स क्या जो है उनके लिए प्रॉपर कॉरिडोर्स बनाए गए, चा-, 14 आइडेंटिफाई कॉरिडोर्स बनाए गए हैं एलिफेंट्स के लिए, ठीक है, और उन पर जल्दी ही और काम है जारी शुरू कर दिया जाएगा। तो ये स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट क्यों है, जनरली मैं आपको बता दूँ, बहुत से इंडिया के क्षेत्र में ये 14 आइडेंटिफाई एरियाज हैं स्टूडेंट्स, बहुत से इंडिया के क्षेत्र एरियाज हैं जहाँ पर animal and human conflicts देखने को मिलते हैं। स्पेशली एनिमल्स की कैटेगरी में भी एलिफेंट जो है सबसे ऊपर इसमें आता है स्टूडेंट, ठीक है। तो किसी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट ना हो, क्योंकि एक, देखिए ये जो एनिमल्स हैं ये एक ही जगह नहीं रहते, ये अपना हैबिटेट क्षेत्र एक से दूसरी जगह शिफ्ट करते हैं पर्टिकुलर सीजन में, ठीक है, अपनी सुविधा के अनुसार। तो जब ये मूव करते हैं इनको प्रॉपरली एक वे चाहिए होता है। अगर इंटरफेरेंस रहेगा, ठीक है, तो कहीं ना कहीं है ह्यूमन लाइफ भी इंटरफेयर होती है। जैसे ये शिकायत की जाती है जो नियर बाय आपके विलेज एरिया है कि भाई हाथी जो है हमारे यहाँ पे गांव में घुस आते हैं, फसलों को बर्बाद कर देते हैं, हमारी जान को भी खतरा रहता है, ये तमाम चीजें। और इसकी वजह से कई बार है एलिफेंट किलिंग के भी केसेस को देखने को मिलते हैं। तो प्रॉपर कॉरिडोर्स होंगे तो ऐसी कोई समस्या रहेगी नहीं, ठीक है स्टूडेंट्स। तकरीबन 870 स्क्वायर किलोमीटर एरिया प्रपोज किया गया है इसके लिए। चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ेंगे। Union environment union environment ministry has installed firefly bird diverter initiative to save which species? Great Indian bustard, black buck, Nilgiri tahr, lion tail macaque. हाँ जी स्टूडेंट्स काइंडली आंसर। हाँ जी स्टूडेंट, जिन जिन का आंसर है, आ, मनु, गौरव उड़ीसा बता रहे हैं, निपुण भी, सभी का आंसर तकरीबन स्टूडेंट सही है। हाँ जी स्टूडेंट, सो बेसिकली ए जो है आपका great Indian bustard is the right answer. Critically endangered आपका स्टेटस है इसका आईयूसीएन का। अगर आईयूसीएन के स्टेटस की मैं बात करूं स्टूडेंट, ठीक है, international union conservation for nature जो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एक रेड डेटा लिस्ट जारी करती है जो भी आपके इंडेंजर्ड स्पीसीज है। सो क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में ये आता है। उसमें तकरीबन स्टूडेंट इनकी संख्या अब 150 बची है, 150, और 90% तक इनकी पॉपुलेशन में रिडक्शन आया है, जिसमें 15% रिडक्शन आया है because of जो आपकी वायर्स होती हैं, बिजली की तारें होती हैं, उनसे टकराकर ये मर जाते हैं। तो 15% तो ऐसे ही इनकी जाने गई हैं। स्टूडेंट राजस्थान में तो राजस्थान में बहुत ज्यादा पॉपुलेशन में पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, सभी क्षेत्र में ये इंडियन बस्टर्ड पाया जाता है। अगर यही हाल रहे तो आने वाले सालों में बहुत जल्दी जो है ये विलुप्त हो जाएगी प्रजाति, और स्वतंत्र भारत में ऐसी पहली बर्ड की प्रजाति बनेगी जो विलुप्त हुई है, जो कंप्लीटली एक्सटिंक्ट हुई है। पॉइंट is clear? तो इसी को बात, इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो है ये, ये आप देख सकते हैं फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर्स लगाए गए हैं वायर के साथ, ताकि ये रात को भी नहीं देख पाए और and they can easily move their ways, ठीक है। तो इसीलिए जो है ये इनिशिएटिव लिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पॉपुलेशन को कहीं ना कहीं इंक्रीज करने की आवश्यकता है। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। हाँ जी अक्षय कपूर जी, बिल्कुल आईयूसीएन हेडक्वार्टर जो है ग्लैंड में ही है।
चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं students. Question number 6, Asian water bird census 2021 which was seen in the news recently is to be conducted in which state? Option A Kerala, B Tamil Nadu, C Andhra Pradesh, D Gujarat. Question number 6 students, kindly answer. Answer करेंगे स्टूडेंट। सो सही जवाब स्टूडेंट है आपका सी। जिन जिन का आंसर स्टूडेंट सी है आपका, Andhra Pradesh is the right answer. Asian water bird जो सेंसस है ये कंडक्ट किया गया है स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश द्वारा। कहीं ना कहीं देखिए बर्ड, माइग्रेटरी बर्ड्स बहुत आते हैं, स्पेशली किन रीजन्स में किया गया है ये भी आपको ध्यान रखना है student. Like Coringa wildlife sanctuary है, ठीक है, गोदावरी एस्चुरी का क्षेत्र है, या कुल्लेरू लेक का क्षेत्र है, अतपाका बर्ड सेंचुरी है, कृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का क्षेत्र है। यहां पर है बर्ड सेंसस जो है, ताकि प्रॉपर कितने बर्ड्स हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स कितने हैं, आपके एंडेमिक बर्ड्स की कैटेगरी कितनी है, ठीक है, इन तमाम चीजों का डाटा रखा जा सके, ठीक है। साथ ही साथ इसमें Bombay natural history society organisation है, इसने भी इसमें सहायता की है, और वेटलैंड इंटरनेशनल का भी इसमें कंट्रीब्यूशन रहा। स्टूडेंट वेटलैंड इंटरनेशनल एक ऐसी संस्था है जो पूरी दुनिया में जो वेटलैंड के क्षेत्र है उनकी प्रोटेक्शन के लिए काम करती है। चलिए स्टूडेंट आगे बढ़ेंगे। Question number 7, Tso Kar wetland complex which was declared as a Ramsar site, declared as a Ramsar site is located in which Indian state or UT? Option A Himachal Pradesh, B Sikkim, C Ladakh, D Uttarakhand. Question number 7 students, Tso Kar wetland complex. Kindly answer students. So Ladakh student बिल्कुल सही है, C is the right answer. ठीक है, लद्दाख को स्टूडेंट अभी 40, लद्दाख की ये जो सोकर लेक है इसे बेसिकली 42nd रामसर साइट डिक्लेयर किया गया, 42nd रामसर साइट्स। ठीक है, रामसर साइट्स जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है स्टूडेंट, जो भी पूरी दुनिया में वेटलैंड एरियाज है। Ramsar is basically a name of city of Iran, और रामसर कन्वेंशन हुआ था स्टूडेंट, ठीक है, और उसके तहत जितने भी वेटलैंड क्षेत्र हैं उनकी प्रोटेक्शन की जाती है। तो रामसर भारत में जो टोटल नंबर ऑफ साइट्स हैं वो है 42 अब हो गई हैं। सोकर ये आपकी यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, ये आपको दिख रहा होगा मैप में, सोकर जो लेक है यहाँ पर है लद्दाख क्षेत्र में, and this is the highest number of such sites in South Asia too. तो ये बेसिक आपको याद रखना है स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट है question number 8, leaf nosed bat Which was seen in the news recently is typically found in which state? Option A, Kerala, B, Karnataka, C, Bihar, D, West Bengal. Question number 8 students, leaf nosed bat. So Shubham Thikal 46. Shubham, Shubham ji कह रही हैं चार नई और ऐड हुई हैं, मेरे नॉलेज में नहीं है शुभम जी, अगर हुई हैं तो 46 नंबर होगा, ठीक है, ये आप जरूर चेक करें ये फैक्ट आप खुद ही। अक्षय कपूर कर्नाटका, केरला मिक्स बता रहे हैं स्टूडेंट, केरला कर्नाटका आंसर आ रहे हैं आपके, ठीक है। एकता, शिवाली, निपुण ए बता रहे हैं, स्वाति केरला बता रही हैं। So leaf nose bat student Karnataka का जो क्षेत्र है वहां पर, और ये बेसिकली पाए गए हैं दो केव्स में ही रह गए हैं स्टूडेंट ये यहाँ की हनुमान हल्ली विलेज में, एक कोलार डिस्ट्रिक्ट में आता है कर्नाटका में, यहाँ पर ये आपके जो है पाए जाते हैं। एक्सटिंक्ट होने वाली प्रजाति है, ये भी खतरे में है। अभी बैट कंजर्वेशन इंडिया ट्रस्ट ने अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट की और उसमें कहा कि भाई इनकी प्रोटेक्शन के लिए जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को काम करना पड़ेगा, अदरवाइज सून जो है, क्योंकि इन दो केव्स के अलावा ये कहीं भी नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, तो इनके लिए भी जो है काम करना पड़ेगा। चलिए student question number 9, what is the IUCN status of olive ridley turtle? Olive ridley turtle. So option A vulnerable, B least concern, C endangered, D critically endangered. Question number 9 students, पहाड़ी ब्लॉक कह रहे हैं जी सोकर के बाद हुई हैं, कोई बात नहीं, आप ये फैक्ट जरूर चेक करेंगे। आंसर करेंगे स्टूडेंट, ऑलिव रिडले टर्टल के कंटेक्स्ट में है, क्या स्टेटस है? So A basically vulnerable category में ऑलिव रिडले टर्टल्स को रखा गया है, ठीक है। सो बेसिकली स्टूडेंट अभी रिसेंटली खबरों में क्यों रहा, क्योंकि पुडुचेरी जो कोस्ट लाइन है वहां पर ये नेस्लिंग करते हुए पाए गए, ब्रीडिंग का समय होता है इनका, ठीक है, और number of, uh, because of climate change इस बार इनकी जो नेस्लिंग का समय होता है, ब्रीडिंग का समय होता है, उसमें डिले भी हुआ है, specially because of climate change, और दो साइलोन्स भी आए इस क्षेत्र में, उसकी वजह से निवार एंड बुर, बुर, अ, बुरेवी, यहाँ दो साइलोन्स आए थे जिसकी वजह से डिले हुआ है, ठीक है। तो सरकार की तरफ से भी जो है कंजर्वेशन प्रोग्राम, अ, इसके लिए लागू किया गया है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इसमें अपनी सहभागिता दे रहा है, ठीक है। सर्विलेंस किया जाएगा चॉपर्स द्वारा कि कोई पोचिंग ना करे, कोई किसी प्रकार का जो है नुकसान इन्हें ना पहुंचाए इस पर्टिकुलर सीजन में, ठीक है। चलो, सो कंजर्वेशन आईयूसीएन का जो है इनका वल्नरेबल कैटेगरी में। नेक्स्ट है question number 10, Bohag Bihu word count has commenced in which state? Option A student Haryana, Haryana, Kerala, C Assam, D Uttar Pradesh. Question number 10 students, Bohag Bihu bird.
हाँ जी स्टूडेंट, अस, असम बता रहे हैं सभी बोहाग बिहू से ही आपको आइडिया हो जाएगा, बहुत फेमस डांस है बिहू आपके असम का, C is the right answer. ठीक है, तो अभी क्या है, असम बर्ड मॉनिटरिंग नेटवर्क ने एक, एक, एक जो है, अ, बिहू बर्ड की काउंटिंग को शुरू करने के लिए एक प्रोजेक्ट शुरू किया है जो 14 अप्रैल से 19 तक चलेगा। ठीक है, इस पर्टिकुलर रीजन में, ताकि इस बर्ड की जो कितनी प्रजाति है उसका जो है सही डाटा सरकार के पास आ सके। क्लियर है स्टूडेंट? तो ये इनका बेसिकली, आ, प्रो-, आ, बेसिकली है कि डाटा जो है सभी बर्ड्स का, सभी एनिमल्स का, सभी प्लांट्स की स्पीसीज का रहना चाहिए। नेक्स्ट है, which species of frog is the official largest frog in the world? Goliath frog. हाँ जी student, Goliath frog, African bull frog, American bull frog and cane toad. Officially largest frog of the world. Answer करेंगे students, kindly answer. Question number 11 is in front of you, Goliath frog. So students kindly answer. तो 11th का स्टूडेंट सभी बता रहे हैं, आंसर करें स्टूडेंट। बी बता रहे हैं अमेरिकन बुल। तो स्टूडेंट ए जो है आपका वो सही है, गोलियथ फ्रॉग जो है वो सही आंसर है। ठीक है, जिन जिन का आंसर स्टूडेंट ए है वो बिल्कुल सही है। Option A is the right answer. Point is clear? Option A is the right answer, Goliath frog. Student एक ऐसा फ्रॉग मिला है जिसका साइज तकरीबन ह्यूमन बॉडी के आसपास भी है। हालाँकि अपने आप में बड़ा रेयर है, ऐसे फ्रॉग्स नहीं होते हैं इतने बड़े साइज के, बड़े भी रिसेंटली जो है इस प्रकार का फ्रॉग भी हमें देखने को मिला है जो कि गोलियथ फ्रॉग फैमिली कैटेगरी में आता है। नॉर्मली इसका जो साइज है ये 32 सेंटीमीटर तक ग्रो करते हैं और वेट जो है 3.25 किलोमीटर, किलोग्राम का भी इसका हो जाता है। लेकिन अभी रिसेंटली स्टूडेंट ऐसा एक फ्रॉग देखने को मिला है जो बहुत बड़ा साइज में था। So species of frog basically इसका जो हैबिटेट का क्षेत्र है स्टूडेंट, ये कैमरून और इक्विलेटरल गुयाना मतलब साउथ अमेरिकन रीजन में ये पाए जाते हैं। ठीक है, लेकिन due to due to the habitat destruction, population जो बढ़ रही है, ठीक है, या और डिफरेंट पॉल्यूशन फैक्टर की वजह से, या और बहुत से ऐसे कारण हैं, या जो लोकल्स हैं वो भी इनकी, इनको, इनकी किलिंग कर देते हैं, बहुत से ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से बड़ी तेजी से जो है इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है। Point is clear? Solomon island में पाया गया है स्टूडेंट, ये बहुत एक, एक, एक बड़ा अजीब सा है कि सोलन, सोलोमन एक आइलैंड है यहाँ पे जहाँ पर large frog as big as human body पाया गया। चलिए स्टूडेंट, नेक्स्ट है 90% of the world's rhino population is found in which country? Option A South Africa, B USA, C Zambia, D India. Question number 12 students, 90% of world's rhino population, kindly answer. कौन से देश में है 90% पॉपुलेशन स्टूडेंट्स? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, South Africa, USA, Zambia, India. Answer करेंगे। अक्षय कपूर जम्बिया बता रहे हैं, गौरव शर्मा इंडिया बता रहे हैं, प्रिया गौतम डी बता रही हैं, अभिषेक डी, देवाशीष चौहान डी, शीतल का भी डी आंसर है इंडिया, स्वाति परनीतू डी, प्रियंका ठाकुर, पीयूष ठाकुर, नेहा शर्मा जम्बिया, राइनो। हाँ जी स्टूडेंट्स, सो बेसिकली ए जो है स्टूडेंट वो सही आंसर, इट्स साउथ अफ्रीका। सभी का आंसर गलत है, एक का भी आंसर ठीक नहीं हुआ है, ठीक है। यूनिवर्सिटी ऑफ विटवाटरस्टैंड, वीआईटी भी इसे कहा जाता है, उन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया है रिस्टो, रिस्टोप प्रोजेक्ट। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है स्टूडेंट ये रिस्टोप प्रोजेक्ट जो है, इसके तहत जो लगातार पोचिंग और हंटिंग के केसेस बढ़े हैं उन पर रोक लगाई जाएगी, उन पर सीवियर जो है एक्शंस लिए जाएँगे और इन सभी राइनोस का जो हैबिटेट क्षेत्र है उनकी कंजर्वेशन की जिम्मेदारी भी ली जाएगी, ताकि जो है देखिए बड़ी इट्स एन आईनी कि भाई एक छोटे से आपके हॉर्न के लिए जो है इतने बड़े जानवर को मार दिया जाता है। जो आपका राइनो हॉर्न है इसकी बहुत ज्यादा डिमांड है ब्लैक मार्केट में भी, ठीक है, और इसी की वजह से हम बहुत ज्यादा किलिंग होती है इस इनोसेंट एनिमल की, ठीक है। सो कहीं ना कहीं, आ, इस पर जो है काम किया जाएगा। नेक्स्ट है question number 13, Raimona Reserve Forest which was recently declared as a national park is situated in which state? Option A Sikkim, B Assam, C Bihar, D Madhya Pradesh. Question number 13 students kindly answer. हाँ जी स्टूडेंट्स काइंडली आंसर। सो असम बता रहे हैं सभी का, रायमोना रिजर्व फॉरेस्ट के कंटेक्स्ट पे जो आंसर है वो असम आ रहा है, 13 का बी ही बता रहे हैं सभी, ठीक है। चलिए, सो असम बिल्कुल सही है स्टूडेंट, ठीक है। रायमोना जो रिजर्व फॉरेस्ट है ये आपका बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन बीटीआर क्षेत्र है असम का, वहाँ पर है, ठीक है, और सिक्स्थ नेशनल पार्क है ये। अब इंपॉर्टेंट क्यों है स्टूडेंट? क्योंकि ये अभी खबरों में रहा, इससे पहले काजीरंगा, मानस, नेमई, ओरांग, डिब्रू, सेकोंग, ये आपके नेशनल पार्क है। ये छठा नेशनल पार्क यहाँ का बना है। अब ये ज्यादा फेमस किसके लिए है? ये फेमस है golden langur, clouded leopards, Indian gaur and Indian gaur and hornbills के लिए। हॉर्नबिल्स भी स्टूडेंट आपका नॉर्थ ईस्टर्न बहुत फेमस बर्ड है, ठीक है। So golden langur, clouded leopard, Indian gaur and hornbill, ये बेसिकली इस क्षेत्र में पाए जाते हैं। Amrabad tiger reserve which was making news recently is located in which state and UT? Option A Himachal Pradesh, B Telangana, C Andhra Pradesh, D Kerala. Question number 14 students, kindly answer. So student C, sorry Telangana B is the right answer, ठीक है। अमराबाद टाइगर रिजर्व जो है ATR is basically located in Telangana. अभी खबरों में रहा था स्टूडेंट ये भी, क्योंकि यहाँ पर जो है 14 टाइगर्स देखे गए, 14 टाइगर जो हैं जो कहीं और से इस रिजर्व में, टाइगर रिजर्व में आ गए हैं, ठीक है। तो इनकी पॉपुलेशन बढ़ी है, लेकिन कहीं ना कहीं इस पर <clears throat> जो थे कि अब देखिए क्या है ना, ये जो क्षेत्र हैं आपके टाइगर रिजर्व्स होते हैं, ये दो टाइगर रिजर्व हैं स्टूडेंट और नजदीक ही हैं, तो ये इसमें कहा जा रहा है कि शायद जो नियर बाय आपका टाइगर रिजर्व है वहाँ से जो है, ये यहाँ पर आ गए हैं शायद, ठीक है, शिफ्ट कर गए हैं। सो मे बी द रीजन। लेकिन 14 टाइगर यहाँ पे अभी खबरों में इसलिए वजह ब-, ब-, बने रहे, और यहाँ पे भी लगातार स्टूडेंट केसेस जो हैं वो एनिमल हंटिंग के लगातार देखने को मिले हैं, टाइगर हंटिंग के, जो कि बैन भी है क्योंकि टाइगर रिजर्व के लिए लगातार गवर्नमेंट जो है काम कर रही है स्टूडेंट्स, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ एक और चीज इसमें डिक्लेयर की गई है गवर्नमेंट द्वारा, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना गवर्नमेंट द्वारा, कि इनके लिए टाइगर्स के लिए भी जो है प्रॉपर कॉरिडोर्स बनाए जाएँगे ताकि किसी भी प्रकार का जो है ह्यूमन इसमें इंटरफेरेंस ना रहे, ना बढ़े। चलिए स्टूडेंट आगे बढ़ेंगे। Deepor Beel wildlife sanctuary is located in which state UT? Option A Assam, option A Assam, B Andhra Pradesh, C West Bengal, D Odisha. Question number 15 students, kindly answer question number 15. Deepor Beel wildlife sanctuary. So student A जो है Assam is the right answer, ठीक है। अब ये खबरों में रहा है, ये जो आपका डीपर भील का क्षेत्र है ये आपका permanent and largest fresh water lake है असम का, और एकमात्र ऐसी साइट है ये असम स्टेट की जिसे रामसर साइट भी डिक्लेयर किया गया है, इसलिए खबरों में रहा। अभी रिसेंटली से रामसर साइट डिक्लेयर किया गया है students, and that's why it remain in news. So ministry of environment forest and climate change ने ये नोटिफाई किया है कि यहाँ के इको सिस्टम को मेंटेन किया जाएगा, इस पर जो है यहाँ की जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसकी प्रोटेक्शन के लिए और आ, सरकारी फैसिलिटीज मुहैया कराई जाएंगी। पॉइंट इज क्लियर। और तकरीबन वेटलैंड एक्सपेंड हुआ, हुआ है यहाँ का क्षेत्र अराउंड 30 स्क्वायर किलोमीटर। चलिए student, question number 16, typhoon named Goni has recently hit which country? Option A Philippines, option A Philippines, B Indonesia, C Australia, D United State of America. हाँ जी स्टूडेंट, प्रवेश शर्मा जी डी बता रहे हैं 15 का, पहाड़ी ब्लॉक असम, शीतल धातीवाल, रिंकू असम बता रहे हैं, मिक्स आंसर है स्टूडेंट आपके। हाँ जी students, so typhoon named Goni जो है ये हिट किया है फिलीपाइंस, फिलीपाइंस में बेसिकली स्टूडेंट ये आया, ठीक है। फिलीपाइंस में दो ऐसे टाइफून्स आए हैं कोविड के पीरियड और काफी नुकसान जो है बहुत ही पावरफुल ये था। तकरीबन अगर पिछले 4 साल की हम बात करें तो अब तक का सबसे पावरफुल ये गोनी जो था, गोनी नामक ये टाइफून जो था सबसे पावरफुल था और इसने काफी नुकसान भी पहुंचाया। Specially already people are suffering, काफी लोगों की, अ, नौकरियां गई हुई हैं, अनएम्प्लॉयमेंट है और बहुत, बहुत सी समस्या सरकार के सामने है। ऐसे समय और समस्या जो है सरकार की बढ़ गई। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 17, a new species of which insect has been recently named after Siruvani, Siruvani, an ecological hotspot in Western Ghat? Fruit fly, spider, honeybee, beetle. Question number 17 students, a new species of which insect? So students, A जो है आपका सही आंसर है, ऑप्शन ए, ठीक है। फ्रूट फ्लाई जो है नई स्पीसीज है, a new species of fruit fly which was discovered Coimbatore district Tamil Nadu का है, वहां पे डिस्कवर की गई है और इसको एक हॉट, हॉटस्पॉट, हॉटस्पॉट क्षेत्र है उसका नाम दिया गया है सिरुवनी, ठीक है, जो कि वेस्टर्न घाट में लोकेटेड है। तो स्टूडेंट इसलिए ये खबरों में रहा, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट इसमें नहीं है। सो नेक्स्ट है question number 18, Arun hydro power project which was making news recently is being constructed in which country? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं स्टूडेंट। पहला है India, B Nepal, C Bangladesh, D Bhutan. Question number 18 students kindly answer. Arun hydro power project, so Nepal, Gaurav Sharma, S S Nepal, Shubham Thikyal, Abhishek Pahadi, Govinda, Swati, Neha, सभी का आंसर जो है नेपाल ही है।
ठीक है स्टूडेंट, बिल्कुल सही, नेपाल में अरुण प्रोजेक्ट है, इंडिया और, अ, नेपाल का ये ज्वाइंट प्रोजेक्ट है स्टूडेंट। इंडिया की तरफ से सतलुज जल विद्युत जो निगम है वो अपनी सहभागिता दे रहा है, ठीक है, और दूसरी तरफ इन्वेस्टमेंट कर रहा है इन्वेस्टमेंट बोर्ड ऑफ नेपाल, वो उसमें अपनी स-, सहभागिता दे रहा है। इसमें तकरीबन स्टूडेंट 100 बिलियन नेपालीज रुपीज जो है इन्वेस्ट किए गए, ठीक है। एंड ये तकरीबन अगर हम बात करें कितने मेगावाट का प्रोजेक्ट है तो स्टूडेंट ये 679 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है। एक्चुअल जो अरुण डैम है इसको दो भागों में बांटा गया है, अपर अरुण डैम, ठीक है, ये आप मैप में देख सकते हैं, इनको अलग-अलग क्षेत्रों में बांटा गया है, तो अपर एंड लोअर में बांटा गया है। ये जो आपका लोअर आपका हाइड्रो अरुण हाइड्रो प्रोजेक्ट है ये आपका 679 मेगावाट का है, पॉइंट इज क्लियर। और दूसरा जो है वो इससे भी कहीं ज्यादा। नेक्स्ट है question number 19, as per a recent study by National Oceanic and Atmospheric Administration, the coral reefs of which country is found to have degraded significantly? हाँ जी स्टूडेंट आंसर करेंगे। Question number 1, question option number 1 India, B United States, C Australia, D France. Question number 19 student आपकी स्क्रीन पर है, आंसर करेंगे। काजल गुड मॉर्निंग, प्रियंका, हाँ जी आंसर करें। So student National Oceanic and Atmospheric Administration की रिपोर्ट आई है जिसमें B is the right answer, United States. जिन जिन का आंसर स्टूडेंट बी है बिल्कुल सही है, ठीक है। ये रिपोर्ट दी गई और ये कहा गया है कि भाई जो रीफ्स हैं आपकी कोरल रीफ्स हैं वो बड़ी तेजी से डिग्रेड हो रही हैं, स्पेशली आपके गुआम, फ्लोरिडा एंड हवाई, ये आपके जो आइलैंड एरियाज हैं यहाँ पर जो है बहुत ही सिर्फ 2% रिमेनिंग्स बची हैं आपकी जो कोस्टल रीफ्स हैं। देखिए रीफ्स का भी अपना एक इकोसिस्टम में कंट्रीब्यूशन होता है, मरीन लाइफ में बहुत कंट्रीब्यूशन होता है, बहुत से जो मरीन आपके आ, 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 जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो डिपेंड करते हैं, उनके हैबिटेट क्षेत्र भी होता है, ठीक है, खाने के लिए भी उनका इस्तेमाल होता है, इंसेक्ट्स वगैरह यहाँ पे रिजाइड करते हैं, तो कहीं ना कहीं इसका हार्मफुल इफेक्ट पड़ेगा आने वाले टाइम में। इसकी रिपोर्ट प्रेजेंट की गई है। नेक्स्ट है question number 20, which endangered animal has been cloned successfully in the US recently? हाँ जी स्टूडेंट काइंडली आंसर। ऑप्शन पहला है आपके सामने black foot ferret, whooping crane, blue whale, snow leopard. Question number 20 students answer करेंगे। सो गौरव जी गल्फ ऑफ मैक्सिको बता रहे हैं, देवाशीष चौहान 19 का ए, डिम्पल शर्मा भी बता रही हैं।
तो स्टूडेंट यहां पर जो 20 का आंसर है वो है ए ब्लैक फुटेड फेरेट, ठीक है। ए जिन जिन का आंसर है स्टूडेंट बिल्कुल सही है। ब्लैक फुटेड फेरेट जो है ये आप इमेज में देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर ये आपका एनिमल है, इंडेंजर्ड स्पीसीज है, खतरे में है, विलुप्त होने वाला है। तो अभी सक्सेसफुली जो है इसको क्लोन्ड किया गया है, ठीक है। और तकरीबन ये जो क्लोन बनाया गया है इसकी उम्र होगी 30 साल तक ये जी जाएगा। नॉर्थ अमेरिका का ये नेटिव आपका एनिमल है और इसे क्लोन किया गया है बेसिकली, और इसे नाम भी दिया गया है स्टूडेंट। इसको जो नाम दिया गया वो है अलिजा, एलिजाबेथ एन, ठीक है, एलिजाबेथ एन नाम दिया है ब्लैक फुटेड फेरेट को। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। Pro Crocidura narcondamica, a recently found species in Narcondam Island of the Andaman and Nicobar Archipelago, belongs to which species? हाँ जी स्टूडेंट आंसर करेंगे। Option A sea grass, B shrews, C corals, D non venomous water snakes. ठीक है, ये बेसिकली एक स्पीसीज फाइंड, फाइंड आउट की गई है। आंसर करेंगे question number, question number 21 students kindly answer. So student B जो है आपका shrews is the right answer. ठीक है, ये एक बहुत ही इंसेक्ट ईटिंग ये आपकी एक मैमल प्रजाति है और स्पेशली जो है इसको प्रमोट भी किया जा रहा है ताकि इंसेक्ट्स जो है इस पूरे क्षेत्र में, ठीक है, उनको खाया जा सके। देखिए ये जो आपके श्रूज होते हैं ना, ये रोडेंट्स की तरह ही दिखते हैं, लेकिन रोडेंट्स होते नहीं है, ठीक है। तो ये आपको जरूर ध्यान में रखना है, ये रोडेंट्स की कैटेगरी में नहीं आते, ये श्रूज की कैटेगरी में आते हैं। और ये इंसेक्ट ईटिंग मैमल स्पीसीज है, इसकी वजह से जो है काफी फसलों को, फसलों का या और जो वेजिटेशन है जिसको इंसेक्ट्स खराब कर देते हैं, वो इससे सुरक्षा करने में काम करेंगे। तो प्रमोशन किया जा रहा है इस नोरकोंडैम फॉरेस्ट रीजन में, और यहीं पर स्पेशली ये हैबिटेट इनका क्षेत्र है। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। Gir National Park and Wildlife Sanctuary often seen in news is famous for which species? हाँ जी student, option A Bengal tiger, B Asiatic lion, C dhole, D gharial. हाँ जी परवेश जी सी बता रही है, मनु बी, शुभम बी, देवाशीष 21 का सभी आंसर जो है मिक्स दिया है, एग्जैक्ट किसी का नहीं है स्टूडेंट। 22वां सवाल आपकी स्क्रीन पर है, आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 22 स्टूडेंट्स। सो हाँ जी स्टूडेंट, एसिडिक लाइन ये तो बहुत ही सिंपल सवाल है। गिर नेशनल पार्क का संबंध जो है वो बेसिकली आपके एसिडिक लाइन से ही है, ठीक है। सो अभी ये भी खबरों में रहा, क्यों रहा? कोविड का पे, का समय है स्टूडेंट, तो तकरीबन जो है न्यूज में इसलिए रहा कि 8 जो आपके एसिडिक लाइन्स हैं वो भी, उनको भी कोविड हो गया बेसिकली, ठीक है। और उनका बाद में एग्जामिनेशन किया गया हैदराबाद नेहरू जियोलॉजिकल पार्क में, जहां पर उनको पॉजिटिव पाया गया। तो ये पहले ऐसे केसेस हमें देखने को मिले हैं।
एसिडिक लॉयंस की बात करें स्टूडेंट्स तो ये पेंथेरा लियो लियो सब स्पीसीज की कैटेगरी में आता है। अगर हम इसके स्टेटस की बात करें, वैसे तो गुजरात गिर में ही पाए जाते हैं, एक ही क्षेत्र है इनका ये पूरे इंडिया में। IUCN red data list endangered है, साइट्स अपेंडिक्स वन में आते हैं और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ये तीनों स्टूडेंट आपको जरूर याद रहने चाहिए। स्केड्यूल वन में इनका जिक्र किया जाता है। स्केड्यूल वन में वही एनिमल्स आते हैं स्टूडेंट जिनको मारना, जिनकी किलिंग जो है प्रोहिबिट है, और अगर ऐसे किया जाता है तो सीवियर पनिशमेंट जो है गवर्नमेंट द्वारा निर्धारित की गई है। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। Question number 23, Xylophis deepaki, a snake, has been named after which famous herpetologist? Which famous herpetologist? Deepak Garg, Deepak Sharma, Deepak Annapurna, Deepak Veerappan. चार ऑप्शन है स्टूडेंट आपके सामने। Xylophis deepaki. So students D जो है, जिन जिन का आंसर डी है, Deepak, Deepak Veerappan is the right answer. Question number 23 students, ठीक है। तो अभी रिसेंटली जो है जाइलोफिस दीपकी नाम का एक बहुत ही रेयर पाए जाने वाला जो है स्नेक पाया गया है, ये आप इमेज में देख सकते हैं। और इसको जो है हम फेमस हर्पेटोलॉजिस्ट को as a token of respect, जिनका नाम है दीपक वीरप्पन, उन्हीं के नाम पे दीप जाइलोफिस दीपक दीपकी नाम दिया गया है, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, 20 सेंटीमीटर इसकी स्टूडेंट 20 सेंटीमीटर का ये होता है। कन्याकुमारी का जो क्षेत्र है वहां पर प्राइमरली ये पाया जाता है, ठीक है। तमिलनाडु का जो क्षेत्र है ये इसका एंडेमिक क्षेत्र हम कह सकते हैं जहां पर प्राइमरली ये पाया जाता है। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। साथ ही साथ इवन वेस्टर्न घाट के कुछ एरियाज में भी जो है इसकी स्पीसीज पाई जाती हैं। चलिए student move towards question number 24। Brood X seen recently in news is a option A, species of Cicadus, the longest living insect, species of luminescent butterflies, newly developed rocket launcher by DRDO, anti-tank missile produced by India. Brood X students, kindly answer students. So question number students जो 24 है उसका ऑप्शन है species of Cicadus, the longest living insect is the right answer. जिन जिन का स्टूडेंट आंसर ए है, और ये जो स्टूडेंट ये इंसेक्ट होता है ना, ये, ये हर जगह ही पाया जाता है। स्पेशली आप सुनेंगे कई बार जब रात के समय ना एक अजीब सा साउंड जो है स्पेशली बारिशों के दिनों में हमारे घरों के आसपास सुनाई हमें देता है, तो because of ये जो आपका सिडर्स ब्रूडेक्स है इसी की वजह से होता है। लेकिन इसे लार्जेस्ट लिविंग इंडेक्स दुनिया का भी माना गया है। हैबिटेट इसका जो मेनली है लार्जेस्ट लिविंग, अ, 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 ब्रूडेक्स का, वो प्राइमरली आपके हैं, अ, अमेरिका में, ओहियो, मैरीलैंड, इंडियाना का जो क्षेत्र है स्टूडेंट, वॉशिंगटन डीसी।
ठीक है, ओहियो, इंडियाना, मैरीलैंड, वॉशिंगटन डीसी। तो तकरीबन ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट इस कंटेक्स्ट में आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बन जाता है। ज्यादातर ये पेड़ों पर ही रहता है स्टूडेंट्स, ये इमेज में आप देख सकते हैं। बहुत अजीब सा साउंड ये करता रहता है, बहुत अजीब सा साउंड रात के समय में स्पेशली सुनाई देता है। नेक्स्ट है question number 25, in which northern eastern India state a fragmented fossil bone of sauropod dinosaur has been found for the first time? Question number 25, option A Sikkim, B Assam, C Meghalaya, D Manipur. हाँ जी स्टूडेंट आंसर करते रहेंगे आप। पुष्पा सूर्यवंशी, शीतल धतीवाला, मनु ठाकुर 24 का ए बता रहे हैं, 24 का बी बता रहे हैं स्टूडेंट। आई ट्राई कि मैं आपके साथ कनेक्ट भी रहूँ और सेशन भी हम फास्ट मूविंग रखें, इसलिए मैं थोड़ा सा बीच में स्किप कर रहा हूँ कि आपके नाम में, कि नहीं तो नाम लेने में आधा घंटा लग जाता है। सो गोविंद ठाकुर जी सी बता रहे हैं भाई, मेघालय, अक्षय, पहाड़ी ब्लॉग, निपुण, शीतल, स्वाति, मेघालय सभी का तकरीबन आंसर है, ठीक है, और सही भी है। मेघालय में स्टूडेंट अभी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के रिसर्चर्स ने जो है रिमेन्स पाई हैं साउफोडो डायनासोर की। आप डायनासोर, अ, जो एक जो फिल्म थी जुरासिक पार्क, उसमें आपने ये जरूर देखे होंगे। लॉन्ग नेक भी आपके बेसिकली एनिमल होते हैं और बेसिकली वेजिटेरियन ही होते हैं। तो इनकी जो बोन्स हैं ये हमें देखने को मिली हैं यहाँ पे वेस्टर्न खासी हिल्स में, जो कि मेघालय डिस्ट्रिक्ट में ही आता है। साउफोडा के कंटेक्स्ट में बात करें तो बहुत ही लॉन्ग नेक होती है, small head, long neck, long tail और फोर पिलर जो लेग्स होती हैं। अब स्टूडेंट अगर हम इंडिया की बात करें तो ये नॉर्थ ईस्ट की तो पहली साइट है, बट इंडिया की पहली साइट नहीं है। इंडिया की ये फिफ्थ साइट है। इससे पहले गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और तमिलनाडु के क्षेत्रों में भी है, इनकी रिमेन्स पाई जा चुकी हैं। तो नॉर्थ ईस्ट के कंटेक्स्ट में ये स्टूडेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है सवाल। Question number 26, in which state Annamalai tiger reserve is situated? Annamalai tiger reserve is situated Kerala, B Andhra Pradesh, C Tamil Nadu, D Karnataka. Question number 26 students. हाँ जी अक्षय, अक्षय कपूर जी, गारो खासी जयंतिया कम्युनिटीज हैं यहाँ की, और आप उन्हीं के नाम पे जो है यहाँ की जो है कुछ माउंटेन पीक्स भी हैं। In which state Annamalai tiger reserve is situated students? So C is the right answer, Tamil Nadu. ठीक है, तमिलनाडु में स्टूडेंट ये पाई जाती हैं। अभी खबरों में क्यों रहा है उस पर कंटेक्स्ट में हम बात करते हैं। यहाँ की कुछ ट्राइबल कम्युनिटीज हैं स्टूडेंट्स, टू ट्राइबल सेटलमेंट्स हैं, कत्था, कत्थुपत्ती एंड कुजीपत्ती। ठीक है, ये अन्नामलाई टाइगर रिजर्व का एक क्षेत्र है जहाँ पर एक फेस्टिवल होता है जिसका नाम है, लोकल डाइटी के नाम पर होता है, वरीपट्टनम।
ठीक है, और ये अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के ही सराउंडिंग्स में है, इसलिए खबरों में रहा। इसे सेलिब्रेट किया गया, अपने लोकल तरीके से इसे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। देखिए लोकल डाइटीज के कंटेक्स्ट में मुझे आई डोंट थिंक सो कि मुझे बहुत डिटेल में आपको बताने की जरूरत है। जिन जिन का संबंध Himachal Pradesh से है उनको तो डिटेल में ये पता होता है कि भाई हिमाचल में तो बहुत से लोकल डाइटीज की जो है पूजा की जाती है, रथ यात्राएँ चलती हैं, अपने अपने तरीके से अपने अपने कल्चर जो है उसके हिसाब से फेस्टिवल्स को मनाया जाता है। तो उसी प्रकार से तमिलनाडु में ये घटना घटित हुई है, ठीक है। अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के कंटेक्स्ट में हम बात कर सकते हैं स्टूडेंट, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो ये आपके it is one of the four tiger reserve of Tamil Nadu, ठीक है, और सदर्न वेस्टर्न घाट के एरिया में लोकेटेड है। इसी के साथ एक अन्नामलाई परम्बिकुलम एलिफेंट रिजर्व भी है जिसे 2003 में डिक्लेयर किया गया था। तो लगातार स्टूडेंट जो टाइगर की पॉपुलेशन इंडिया में बढ़ रही है इन कंपैरिजन टू अगर हम देखें 15-20 साल का सेंसस। नेक्स्ट है question number 27, which of the following country doesn't border Caspian Sea? Option A Russia, B Iran, C Armenia, D Turkmenistan. Question number 27 students kindly answer. हाँ जी स्टूडेंट्स, सो सी स्टूडेंट आर्मेनिया जो है, आर्मेनिया का क्षेत्र आप देख सकते हैं, उसने कोई बाउंड्री नहीं लगाई है, ठीक है। अभी खबरों में क्यों रहा स्टूडेंट, यहां पर जो है स्टूडेंट बहुत सी जो आपकी एक्वेटिक एनिमल्स हैं यहाँ पे, ठीक है, स्पेशली जो सील्स हैं आपकी, सील्स हैं यहाँ पे, बहुत सी सील्स इस कैस्पियन सी में है। ये कैस्पियन सी आप मैप पे देख सकते हैं स्टूडेंट, जस्ट अ मिनट, ठीक है, ये आप मैप में देख सकते हैं, कैस्पियन सी है, यहाँ पे सील्स पाई जाती हैं। तकरीबन स्टूडेंट 170 कैस्पियन सील्स जो हैं वो डेड पाई गई शोर्स पे। कारण इसका बताया जा रहा है क्लाइमेट चेंज, पहला तो क्लाइमेट चेंज बताया जा रहा है, दूसरा जो बढ़ता हुआ पॉल्यूशन है कैस्पियन सी में वो भी एक बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है जिसकी वजह से ये सील्स की डेथ हुई है। और कहीं ना कहीं इसने पूरी दुनिया का आकर्षण जो है अपनी ध्यान अपनी तरफ आकर्षित भी किया। आईयूसीएन अगर हम बात करें स्टूडेंट कैस्पियन सील के कंटेक्स्ट में स्टेटस की, सो इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, ये जरूर आपको याद रखना है, ठीक है। और ये एंडेमिक स्पीसीज है, इसी क्षेत्र में पाई जाती है और कहीं नहीं पाई जाती। अब पॉपुलेशन की बात करें स्टूडेंट तो एक मिलियन से कम होकर, एक मिलियन से कम होकर अब सत्तर हजार इसकी पॉपुलेशन रह गई। Next question, question number 28, which state has initiated the building of forest ponds to ensure rainwater harvesting and check groundwater depletion? चारों ऑप्शन स्क्रीन पर है students. Option A Madhya Pradesh, B Sikkim, C Himachal Pradesh, D Uttarakhand.
हाँ जी स्टूडेंट काइंडली आंसर, आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 28। 28 का सी बता रहे हैं Himachal Pradesh. नेहा शर्मा, गौरव, शीतल, हाँ जी बिल्कुल सही student, Himachal Pradesh is the right answer. ठीक है, बहुत ही पर्वत धारा स्कीम ये मैं आपको पढ़ाई भी है स्टूडेंट, दो तीन बार जिक्र इसका हुआ है, जो कि रिजुबिनेट जो हमारे यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको रिजुबिनेट करने की बात की है हिमाचल गवर्नमेंट द्वारा पर्वत धारा स्कीम के तहत। इसके लिए तकरीबन स्टूडेंट्स 20 करोड़ रुपए की धनराशि जो है सरकार की तरफ से घोषित की गई है और तकरीबन 2.7 करोड़ जो है अभी तक खर्चा किया जा चुका है। इसमें specially forest department of Himachal Pradesh है बहुत ज्यादा मदद कर रहा है, ठीक है, क्योंकि बहुत से रिसोर्सेज स्टूडेंट जो हैं वो आपके बहुत ही कह सकते हैं कि इंटीरियर का जो क्षेत्र है वहां पर पाए जाते हैं, काफी इंटीरियर में होंगे, कहीं फॉरेस्ट में होंगे जहां पे पहुंचना संभव नहीं है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इसमें काफी मदद करेगा। नेक्स्ट है question number 29, which of the following gases is not included under the Kyoto protocol? Option A ammonia, B carbon dioxide, C methane, D sulphur hexafluoride. Question number 29 students, answer करेंगे, आपकी स्क्रीन पे है। Kyoto protocol student, Kyoto is basically a name of city of Japan, ठीक है, ये एक जापान की सिटी है स्टूडेंट्स, और यहां पर स्टूडेंट नाइनटीन 1992 को, ठीक है, एक सबमिट हुआ था, United Nation Framework Convention on Climate Change की मीटिंग हुई थी, जिसे क्योटो प्रोटोकॉल भी कहा जाता है, जिसमें कुछ गैसेस के रिडक्शन की बात की गई थी। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं स्टूडेंट, एंड अमोनिया जो है वो इसमें इंक्लूड नहीं है। तो अभी जो है रोडियम ग्रुप ने अपनी एक रिपोर्ट प्रेजेंट की है, ये एक रिसर्च एंड कंसल्टिंग फर्म है जिसने अपनी एक रिपोर्ट प्रेजेंट की जिसमें global, global green house gas emission का सेंसस प्रेजेंट किया है। इसमें दो देशों को सबसे बड़ा जिम्मेदार बताया है, एक है चाइना, दूसरा है यूएस। चाइना की बात करें तो अकेला चाइना 27% तक जो है एमिट कर रहा है ग्रीन हाउस गैसेस को। अगर हम यूएस की बात करें स्टूडेंट 11% कंट्रीब्यूशन यूएस का भी है, यूएस भी इसमें पीछे नहीं है और लगातार जो है एमिशन बढ़ रहा है, ठीक है, और अभी तक जो है इंक्रीज हुआ है अगर हम बात करें 2019 से तो तकरीबन 11.4% इसमें बढ़ोतरी हुई है। अगर ग्रो हम सेक्टर वाइज भी इसको समझ सकते हैं स्टूडेंट, अलग-अलग सेक्टर्स में ग्रीन हाउस एमिशन जो हुआ है, global green house gas emission by economic sectors, so electricity and heat production में सबसे ज्यादा हुआ 25% तक, agriculture, forestry and other, other lands में 24% तक हुआ है, बिल्डिंग्स में 6%, ट्रांसपोर्टेशन 40%, इंडस्ट्री 21 और अनदर अदर एनर्जी जो यूसेज होता है उसमें 10%। तो ये बेसिक आपको जरूर आइडिया होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 30 स्टूडेंट्स आपके सामने है। White bellied heron seen recently in news is categorized by IUCN as a vulnerable species, endangered species, critically endangered species, extinct in wild species. खबरों में रहा स्टूडेंट ये। गौरव शर्मा कह रहे हैं एग्रीकल्चर इज हाईएस्ट। नहीं Gaurav ji, agriculture was not highest, ठीक है। Electricity and heat production 25% student highest है, दूसरे नंबर पे आपके आता है। सो, हाँ जी आंसर करेंगे स्टूडेंट, व्हाइट बेलिड हेरन जो है वो सी आपका क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज की कैटेगरी में है। अभी रिसेंटली खबरों में क्यों रहा स्टूडेंट? अरुणाचल प्रदेश के बालोंग क्षेत्र, अरुणाचल प्रदेश के बालोंग अंजाव डिस्ट्रिक्ट का बालोंग क्षेत्र है, वहाँ पर ये व्हाइट बेलिड हेरॉन जो है वो पाया गया है। इतनी हाइट पर जनरली ये पाया नहीं जाता है स्टूडेंट, 1200 मीटर सी लेवल के ऊपर ये जनरली नहीं देखने को मिलता है, बट यहाँ पर भी रिसेंटली देखने को मिला और इसी वजह से ये खबरों में रहा। अगर हम इसके हैबिटेट क्षेत्र की बात करें स्टूडेंट्स, सो भूटान, म्यांमार, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश या जो नेपाल का क्षेत्र है, कुछ क्षेत्रों में नेपाल के भी ये पाए जाते हैं। आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, और Indian wild life protection act की बात करें स्टूडेंट, सो शेड्यूल फोर्थ में इसका जिक्र किया गया है, इसकी प्रोटेक्शन की बात की गई है। Question number 31 students, which of the following is not the target oceans location under the Blue Nature Alliance? हाँ जी student kindly answer, fast fast answer करेंगे। Antarctica, B Arctic, C Canada, D Fiji. Question number 31, which of the following is not the target ocean locations under the Blue Nature Alliance? हाँ जी स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 31 आपकी स्क्रीन पे है, ब्लू नेचर अलायंस की बात हो रही है। सो स्टूडेंट बी आर्कटिक जो है वो सही आंसर है, आर्कटिक जिन जिन का आंसर है बिल्कुल सही है। ब्लू नेचर अभी हैज बीन लॉन्च एक गोल, ठीक है, ताकि 7 मिलियन स्क्वायर माइल जो ओशन का है वो इसके तहत टारगेट रखा गया है, जिसकी कंजर्वेशन, जिसकी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी ली गई है। ये टारगेट रखा गया है कि जितना भी आपका एरिया है 2030 तक तकरीबन 30% जो है इसको कंजर्व किया जाएगा। कंजर्वेशन का मतलब है किसी भी प्रकार का एक्वेटिक लाइफ को, मरीन लाइफ को नुकसान नहीं पहुंचाना, डस्ट जो है in terms of the, uh, plastic and other litter वो नहीं फैलाना, ठीक है, और, और किसी प्रकार की जो है पोचिंग या हंटिंग जैसी चीजें नहीं होनी चाहिए, फिशिंग, एक्सेसिव फिशिंग नहीं होनी चाहिए, और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो ग्लोबल ओशन बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन रखने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो इन तमाम चीजों को ध्यान में रखने की बात की गई स्टूडेंट। चलिए ठीक है, और तकरीबन स्टूडेंट अगर हम बात करें अभी का जो टारगेट है इसके तहत 5 साल का भी टारगेट इसमें रखा गया है। सो 5 ईयर टारगेट में स्टूडेंट की पहले तो हम 5 ईयर टारगेट ही की बात कर रहे थे, सो 5% वर्ल्ड ओशन प्रोटेक्शन कंजर्वेशन की बात की गई है और 2030 तक स्टूडेंट 30% कंजर्वेशन करना है। चलिए, which one of the following statement about Kaziranga National Park is not correct? So student, it is located in Assam. It is covered. It covers 42,996 hectare. It is largest national park of India. It is home to the largest population, one horned rhino in the world. Kaziranga National Park बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ये भी सवाल आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है। So basically student C, it is the largest national park in India is the right answer. हालाँकि राइनोज भी यहाँ पे बहुत हैं स्टूडेंट्स, ऐसा नहीं है। सो बेसिकली यहाँ पर अभी खबरों में क्यों रहा है स्टूडेंट, यहाँ पर बेसिकली जो है कंजर्वेशन की कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज, अ, देखने को मिली हैं। लीस्ट 3 एनिमल कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं जो कि इको सेंसिटिव जोन में होंगे, काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर, टाइगर रिजर्व जो है यहाँ पे उसके लिए, ठीक है, ताकि जो मैंने अभी बात की, देखिए एनिमल कॉरिडोर्स की बहुत इंपॉर्टेंट होती है। या आप देख सकते हैं कि भाई ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से डिस्टर्बेंस होता है उनकी लाइफ में, क्योंकि हम तो लालच की वजह से जाते हैं वहाँ पे, ठीक है, और कई बार number of time it has been seen that कि अगर प्रॉपर उनको, अ, अ, उनके एरियाज में हमारा इंटरफेरेंस ब-, बढ़ रहा है तो फिर धीरे-धीरे उनका इंटरफेरेंस भी जो है आपकी ह्यूमन मेन लाइन में बढ़ने लगता है और कहीं ना कहीं वहाँ पे एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिलता है। तो इसके तहत स्टूडेंट इतना एरिया कवर किया जा रहा है। 1974 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था, काजीरंगा नेशनल पार्क की मैं बात करूँ तो, ठीक है, और टाइगर रिजर्व यहाँ पे 2007 से ही है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसे 1985 में शामिल किया गया था। एंड ऑफ कोर्स वन हॉर्न्ड जो आपके राइनोज हैं वो भी यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 33, Chinese pangolin seen recently in news is categorized by IUCN as option A, vulnerable species, vulnerable species, endangered species, critically endangered species, extinct in wild species. Question number 33, students kindly answer. Chinese pangolin. चलिए student, C is the right answer. So अभी रिसर्चर जो हैं जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कोलकाता में, ठीक है, उन्होंने कुछ स्पीसीज जो है फाउंड की हैं चाइनीज पेंगोलिन की भी इंडिया में, और ये आप देख सकते हैं इमेज में, ठीक है, इंडियन पेंगोलिन के साथ चाइनीज पेंगोलिन भी जो है पाए गए हैं। आईयूसीएन स्टेटस इंडियन पेंगोलिन की बात करें इंडेंजर्ड है और स्केड्यूल 1 में आता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। चाइनीज पेंगोलिन की बात करें स्टूडेंट तो ये जो वियतनाम, थाईलैंड, कंबोडिया या northern eastern part of India, यहाँ पर इसकी कुछ प्रजाति पाई जाती है। यहीं पर अभी रिसेंटली हमें देखने को भी मिला है, तो इसका भी स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड ही है और इसे भी शेड्यूल 1 में ही रखा गया है। चलिए students, question number 34, at which part of Indonesia Mount Sinabung is located? Mount Sinabung students, North Sumatra, South Sumatra, North Java, South Java. Question number 34 students kindly answer. हाँ जी स्टूडेंट्स, माउंट सिनाबंग स्टूडेंट जो है वो आता है आपका नॉर्थ सुमात्रा के क्षेत्र में। अभी रिसेंटली जो है यहाँ पर ज्वालामुखी इरप्ट हुआ है इंडोनेशिया में, ठीक है। वोल्केनिक ऐश जो है, इसकी जो स्मोक है वो तकरीबन तीस ह-, तीन हजार मीटर की हाइट तक गई है। इसी से आपको अंदाजा स्टूडेंट लग जाएगा कि भाई कितना डेंजरस ये आपका जो था रहा। तो तकरीबन स्टूडेंट 400 साल के बाद ये इरप्ट हुआ है, 400 साल के बाद सीरीज में इरप्ट हुआ है, ऐसा नहीं है कि अभी हुआ है, इससे पहले 2010 में हुआ था इरप्ट, 2014 और 2016 में भी इरप्ट हुआ था, बट अभी जो इरप्शन हुआ है अभी तक का सबसे बड़ा है। जो भी मेनलैंड एरिया है उसको खाली कराया गया है ताकि किसी भी प्रकार की जो है नुकसान, अ, अ, जो है क्लैमिटीज देखने को ना मिले। हालांकि बहुत ज्यादा नुकसान जो है, अ, फाइनेंशियली सरकार को होने वाला है, इंफ्रास्ट्रक्चर कंटेक्स्ट में बात करें तो भी। तकरीबन स्टूडेंट इंडोनेशिया की बात करें सो 130 एक्टिव वोल्केनोस हैं आपके इंडोनेशिया में, 130। चलिए student question number 35, Bhima bamboo oxygen park has been developed in which city? हाँ जी student, Bhima bamboo oxygen park, option A Delhi, Thiruvananthapuram, Coimbatore, D Kochi. Question number 35 students kindly answer.
पूनम चौधरी सी बता रही हैं लार्जेस्ट। 34 शुभम मेरापी वोल्केनो जी, इनका इसका भी जिक्र आएगा स्टूडेंट। नॉर्थ सुमात्रा बिल्कुल सही, जिन जिन का आंसर है बिल्कुल सही। सो शानुल राणा कोची बता रही हैं, रिंकू बी बता रहे हैं तिरुवनंतपुरम, शिवाली राणा कोयम्बटोर बता रही हैं, वाईडी पहाड़ी ब्लॉक कोची। मिक्स आंसर है स्टूडेंट आपके, ठीक है। सो जिन जिन का आंसर स्टूडेंट सी है वो बिल्कुल सही है, कोयम्बटोर, ठीक है। कोयम्बटोर में बेसिकली स्टूडेंट तमिलनाडु का में के कोयम्बटोर, सॉरी कोयम्बटोर में जो है ये आपका पार्क एस्टैब्लिश किया गया है। तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में इसने इसको बिल्ड करने में अपनी सहायता की गई। इसमें स्टूडेंट जो है एक क्लोन बैम्बो की एक क्लोन जो स्पीसीज है उसका इस्तेमाल किया गया है, बम्बूसा बलूका। ये नाम जरूर याद रखेंगे स्टूडेंट, बहुत इंपॉर्टेंट स्पीसीज है ये। अब ऑक्सीजन जो है उसको बायोमास बहुत ज्यादा होता है, हायर बायोमास होता है, इसकी वजह से जो है ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन पार्क इसे कहा जाता है, ऑक्सीजन को बढ़ाने में ये सहायता करता है। Even carbon sink CO2 emission में भी इसका रोल इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये इसकी स्पेशलिटी नहीं है। इसकी स्पेशलिटी ये है कि ये दुनिया का ऐसा एकमात्र प्लांट है जो सबसे तेजी से ग्रो करता है। तकरीबन स्टूडेंट आधे, ए, सॉरी, एक दिन में ही ये हाफ फिट तक जो है ग्रो कर जाता है। एक दिन में ही हाफ फिट तक ये ग्रो कर जाता है। इसी से अंदाजा लगा सकते हैं आप। और ये दुनिया के कह सकते हैं अजूबा ही है और कहीं ना कहीं पॉजिटिव इसका है। तो इस प्रकार के फर्दर अभी एक ट्रायल वर्जन में बनाया गया है, फर्दर इस प्रकार के और भी ऑक्सीजन जो पार्क्स हैं वो स्टैब्लिश किए जाएंगे। नेक्स्ट है question number 37, the first cyclone to hit in India in 2021, Tauktae, is given this name by option A India, Myanmar, Thailand, India, Myanmar, Thailand and Indonesia. Tauktae student अभी खबरों में रहा था ये साइक्लोन टकूटे। सो म्यांमार आंसर कर रहे हैं स्टूडेंट सभी, B Myanmar is the right answer, ठीक है। टकूटे हैं ये आ, आपका बेसिकली केरला के कोस्ट स्टूडेंट, केरला के कोस्ट में बेसिकली हिट किया और बहुत सा क्षेत्र जो है आपका इंडिया का भी इसकी वजह से सफर किया है, ठीक है। अभी ये जो साइलोन्स हैं तकरीबन स्टूडेंट्स हैं, अगर मैं बात करूं ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स की, तो जो ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स हैं ये 63 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव करते हैं, जबकि साइलोन स्टूडेंट तकरीबन 119 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्टूडेंट्स मूव करते हैं। पॉइंट इज क्लियर? तो ये खबरों में रहा, इसीलिए काफी नुकसान इसने पहुंचाया। इसके बाद एक और आपका जो है साइलोन आया था। नेक्स्ट है the national bamboo mission launched in 2018-2019 is currently implemented in dash states. Option A 21, B 24, C 26, D 17. Question number 38 students, kindly answer.
थोड़ा सा स्टूडेंट फास्ट भी हमें करना है, ठीक है। अगर मैं एक एक क्वेश्चन को बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करूंगा then it will take a lot of time. So I just discuss some कुछ इंपॉर्टेंट जो न्यूज के कंटेक्स्ट में है वही खबरें, बाकी और डिटेल में अगर आप इन खबरों को पढ़ना चाहते हैं तो आप जरूर इनको पढ़ें, ठीक है। चलिए student kindly answer, national bamboo mission के कंटेक्स्ट में बात कर रही है, प्रिया बी बता रही हैं, दिवाश शीतल ए बता रही हैं, नेहा शर्मा ए पहाड़ी ब्लॉग, ठीक है। सो ए बिल्कुल सही आंसर है, 21 स्टेट्स पे इंप्लीमेंट इसे किया गया है students. National bamboo mission recently launch, ठीक है, और नेशनल बैम्बू ने मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को लॉन्च किया to strengthen the domestic agarbatti industry. जो अगरबत्ती इंडस्ट्री है स्टूडेंट उसको बूस्ट करने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया। देखिए अगरबत्ती में बहुत कम इन्वेस्टमेंट है और एक इंडस्ट्री जो है बहुत बिल्ड की जा सकती है, तो तकरीबन 21 स्टेट्स में जो है इसको लागू किया गया है अगरबत्ती का प्रोडक्शन, और जिसमें स्टूडेंट बेसिकली जो हमारी स्टिक्स होती हैं अगरबत्ती में वो बैम्बू की बनी होती हैं, उनको इसमें इस्तेमाल किया जाता है ताकि अगरबत्ती जो इंडस्ट्री है इंडिया की ग्रो कर सके, ठीक है। चलिए तो इसे इक्कीस स्टेट्स में जो है इंप्लीमेंट किया गया। नेक्स्ट है students question number 39, national bamboo mission student अलग है, इसको और डिटेल में आप जरूर पढ़ेंगे। What is the language of the Bondo tribe, a particularly vulnerable tribe group found majorly in Odisha called? Option A Ramo, B Malwai, C Magh, D Tipra. Question number 39 students, Ramo, Malwai, Magh और Tipra. Question number 39, kindly answer students. So A student जो है रामो, ठीक है, ये बिल्कुल सही जवाब है। ये भाषा इनके द्वारा बोली जाती है। अभी खबरों में बता देता हूं क्यों रहा है। बोंडो ट्राइब उड़ीसा का 21 ट्राइब, 21 ट्राइब स्टूडेंट जो है across 8 different vulnerable tribal groups जो हैं पीवीटीजी की कैटेगरी में जो आते हैं उड़ीसा के, इनमें इनके जो कोविड नाइनटीन की जो केसेस हैं वो बहुत ज्यादा देखने को मिले, और इसमें से 2 केसेस जो हैं वो बोंडा ट्राइब के भी आए हैं, और इसीलिए बोंडा ट्राइब खबरों में रहा। अब आप बोलेंगे सर 21 बाकी ट्राइब्स भी तो इंपॉर्टेंट है, यस, बट इनमें सबसे प्रोमिनेंट स्टूडेंट बोंडा ट्राइब है। ये आपके एस्ट्रो एसिटिक जो रेस है उससे संबंध रखते हैं और सबसे पुराना one of the oldest tribe in India हम कह सकते हैं जो यहाँ पर एग्जिस्टेंस में था। तकरीबन इनका एग्जिस्टेंस स्टूडेंट अफ्रीका से आए थे साठ हजार साल पहले तकरीबन, ठीक है। तो तब आप कह सकते हैं ज्योग्राफिकली भी आज जो हमारा मैप हमें दिखता है वैसा नहीं था, क्लोजनेस रही होगी, तो तब से ही जो है इस क्षेत्र में ये रह रहे हैं। चलिए स्टूडेंट्स, इनके अगर कल्चर की बात करें तो एनिमल हंटिंग करना या जो फॉरेस्ट आपकी वेजिटेशन होती है उन्हीं का इस्तेमाल ये करते हैं, मतलब जंगलों में ही अपना जीवन यापन ये कर रहे हैं। और डिस्टिंक्ट कल्चर के लिए ये फेमस है, एक अलग इनकी कल्चर है, बड़ा ही रेयर कल्चर है। चलिए student, question number forty, Sulawesi island consider home to old cave art belongs to which country? Sulawesi island students, ये भी खबरों में रहा था, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, एग्जाम में पूछी भी जाएगी इस बार। Brunei, Thailand, Vietnam, Indonesia. Sulawesi island students kindly answer, kindly answer students. So Indonesia is the right answer, ठीक है। जिन जिन का आंसर स्टूडेंट इंडोनेशिया है बिल्कुल सही है। इंडोनेशिया में स्टूडेंट ये आपकी जो पेंटिंग्स हैं, रॉक पेंटिंग्स हैं, ये दुनिया की सबसे world's oldest cave art paintings हैं। तो अभी इनको नुकसान पहुँचा है स्टूडेंट ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया आ, आ, के, की एक स्टडी ग्रुप ने रिसर्च यहाँ पे की और बताया कि भाई क्लाइमेट चेंज की वजह से जो तो ये पेंटिंग्स वॉल हैं आपकी, रॉक पेंटिंग्स हैं, ये खराब हो रही हैं। केव आर्ट जो पेंटिंग है ये खराब हो रही है, इनकी प्रोटेक्शन के लिए, इनकी कंजर्वेशन के लिए काम करना चाहिए, अदरवाइज इतनी पुरानी पेंटिंग्स दुनिया की जो है विलुप्त हो जाएँगी, ठीक है। आप इनकी पिक्चर्स भी जरूर देखेंगे। सुलवेसी आप देख सकते हैं कहाँ पे है, तो इंडोनेशिया आर्चिपेलागो के साइंटिस्ट ने भी स्टडी किया है ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट के साथ मिलके, ठीक है। चले अगर एग्जिस्टेंस की बात करें स्टूडेंट, पैलोस्टेनिक एरा की से ये संबंध रखती हैं पेंटिंग्स और पैंतालीस हजार से बीस हजार साल पुरानी इनका एग्जिस्टेंस माना जाता है। चलिए student, question number 41, a severe cyclonic called named Yaas is active in Bay of Bengal, it was named by which country? Option A students, टुकेटे के बाद, टुकेटे के बाद आपका, अ, यास आया था। Option A Myanmar, B India, C Oman, D Pakistan. Question number 41 students. Rahul Thakur ji, हाँ जी, सुलवेसी का जो संबंध है इंडोनेशिया से ही है। शिवाली राणा ओमान बता रही हैं, बिल्कुल सही। C student, Oman is the right answer. Oman द्वारा ही जो है नाम दिया गया है। अभी स्टूडेंट मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने इन्फॉर्म किया है कि भाई जो आपका साइक्लोन यास है उसने हमारे कोस्ट को हिट किया है और जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, ठीक है, त्रिपुरा, इन्होंने हाई अलर्ट जारी किया, ठीक है, कि कोई भी जो है आप सी एरिया में नहीं जाएंगे फिशिंग करने के लिए, किसी और प्रकार की जो एक्टिविटीज हैं, ट्रेड कॉमर्स एक्टिविटीज हैं, उन पर भी पाबंदी लगाई गई, रोक लगाई गई है, ठीक है। और काफी नुकसान इसने पहुंचाया है इस पूरे क्षेत्र में। तो ये साइक्लोन्स जो है स्टूडेंट स्पेशली हमारे वेस्टर्न ईस्टर्न घाट्स में होते हैं, स्पेशली जो आपका वेस्टर्न घाट्स है, क्योंकि हैवी रेनफॉल भी होता है। और अगर आप ज्योग्राफिकली इसकी लोकेशन देखें स्टूडेंट, तो कहीं ना कहीं है पानी यहाँ पे एक एक्यूमुलेट ज्यादा होता है, जिसकी वजह से पानी जो होता है वो थोड़ा वार्म ज्यादा होता है, ठीक है, comparison to the Western Ghat. और बारिश भी यहाँ ज्यादा होती है और because of that जो है साइलेंस के लिए जो है एक फेवरेबल, फेवरेबल एनवायरनमेंट बनता है। पॉइंट इज क्लियर? चलिए, सो आई होप कि ये क्लियर हुआ हो आपको। क्वेश्चन नंबर 42, Didymocrepus vicky funki, a species of African violent plant, has been discovered in option A student Nagaland, Nagaland, B Manipur, C Meghalaya, D Mizoram. ये इसको अफ्रीकन वायलेंट प्लांट भी कहा जाता है, वायलेट प्लांट भी कहा जाता है, वायलेंट नहीं सॉरी, वायलेट प्लांट भी कहा जाता है। हाँ जी student, kindly answer. So students D Mizoram जो है आपका सही आंसर है, Mizoram is the right answer. ये आप पिक्चर में देख सकते हैं स्टूडेंट, पिक्चर में आप देख सकते हैं ये वायलेट जो प्लांट है ये बेसिकली नहीं पाया जाता इस क्षेत्र में, लेकिन अभी रिसेंटली डिस्कवर किया गया आईसर भोपाल द्वारा। आईसर भोपाल के जो साइंटिस्ट है स्टूडेंट, उन्होंने ये रिसर्च की, मिजोरम क्षेत्र में पाए गए हैं, अफ्रीका में बेसिकली पाए जाते हैं स्टूडेंट। और ये बेसिकली है एपीफाइट प्लांट्स। एपीफाइट प्लांट्स वो होते हैं जो आपके किसी प्लांट या ट्री पर ग्रो करते हैं, ठीक है, ये खुद से आपकी जमीन पे ग्रो नहीं करते, किसी ट्री पर ग्रो करते हैं, किसी प्लांट पे ये ग्रो करते हैं, ठीक है। सो अभी as a token of respect बहुत ही फेमस बॉटनिस्ट हैं डॉक्टर विकी एन फंक, उनके नाम पर जो है इस अफ्रीकन वायलेंट प्लांट का नाम दिया गया है। पॉइंट इज क्लियर, इसीलिए खबरों में भी रहा। चलिए स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। The term Littauria mira seen recently in news. Option A species of coral reefs, species of coral reefs, a drone developed by Argentinian army, a newly discovered frog species, D recently discovered galaxy. Question number 43 students, kindly answer. The term Littauria mira, term Littauria mira students, Littauria mira.
हाँ जी, फ्रॉग्स 43 का ए बता रहे हैं students, a species of coral reefs, ठीक है। हाँ जी, आंसर करेंगे स्टूडेंट सी, जिन जिन का आंसर है बिल्कुल सही है। A newly discover frog species, इसे चॉकलेट फ्रॉग भी कहा जाता है, चॉकलेट की तरफ ये दिखता है स्टूडेंट्स, और ये ट्रीज पर ही रहता है। सो अभी स्टूडेंट ग्रिफिथ यूनिवर्सिटी की जो रिसर्च टीम थी उसने न्यू गिना का जो क्षेत्र है आपके, वहां पर इस फ्रॉग की स्पीसीज को पाया है। लिट्योरा मीरा इसको नाम दिया है, मीरा का मतलब होता है सरप्राइज, ठीक है, और इसीलिए इसको लिट्योरा मीरा नाम दिया गया है। जीनस इसका है लिट्योरा है, और मीरा मैंने आपको बता दिया क्यों नाम पड़ा है इसका, ठीक है। चलिए स्टूडेंट, ये भी खबरों में रहा। An artificial lake for conservation of mahseer fish is located in mahseer fish. एक आर्टिफिशियल लेक बिल्ड की गई है student. Nainital, B Lonavala, C Chennai, D Vizag. Kindly answer students 43 का लविशा ठाकुर का सी है, एकता महाजन सी, शीतल धातीवाला सी, पीयूष ठाकुर फ्रॉग, हाँ जी। जिन जिन का शुभम ठकियाल कोरल रीफ नहीं जी, शुभम कोरल रीफ नहीं है। शानुल राणा सी, शुभम ठकियाल लोनावला बता रहे हैं, शिवाली राणा लोनावला, रिहू चौहान सी बता रही हैं चेन्नई, प्रियंका गौतम बी, गौरव शर्मा लोनावला, वाई डी डी बता रहे हैं, ठीक है। मिक्स आंसर है स्टूडेंट, लेकिन जिन जिन का स्टूडेंट आंसर है B, Lonavala is the right answer, ठीक है। एक आर्टिफिशियल लेक लोनावला में बिल्ड की गई है। Tata consultancy, Tata power group ने इसमें अपना रोल प्ले किया है और इन्वेस्ट इसमें कर रही है ताकि जो मशीर फिश है इसको कंजर्व किया जा सके। ब्लू मशीर, इसकी बहुत सी स्टूडेंट्स अलग-अलग वैरायटी हैं आपकी, ब्लू कंजर्वेशन या आप कह सकते हैं गोल्डन फाइंड मशीर भी है, वो भी एग्जिस्टेंस में रहती है और लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में है स्टूडेंट्स। ये लीस्ट कंसर्न इसका जो स्टेटस है वो है। International UN union for conservation of nature द्वारा इसे लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। ब्लू फिंड मशीर, ये जरूर याद रखेंगे स्टूडेंट। चलिए, और अगर हम इसके डिफरेंट स्पीसीज की बात करें, कहाँ इनका हैबिटेट क्षेत्र है, Cambodia, Thailand, Indonesia, Malaysia, South Asia, Indian peninsula, Pakistan, Sri Lanka, इन सभी क्षेत्रों में ये पाई जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, a report titled Glaciers of Himalayas, Climate Change, Black Carbon and Regional Resilience has been recently released by. So option student आपके सामने है स्क्रीन पे। पहला है World Wildlife Fund for Nature, B United Nations Environment Programme, C World Bank, D International Monetary Fund. Question number 45 students, kindly answer.
Black carbon student एक एरोसोल होता है which is present in fine particles, ठीक है, और लिक्विड ड्रॉपलेट जो होती है पानी की उसमें पाया जाता है। सो, हाँ जी आंसर करेंगे, यूनेपी बता रहे हैं स्टूडेंट। जिन जिन का आंसर सी है वर्ल्ड बैंक, वो बिल्कुल सही है। तो अभी रिसेंटली स्टूडेंट ये रिपोर्ट प्रेजेंट की है और जिसमें पाया गया है कि ब्लैक कार्बन की अधिकता पाई जा रही है आपके हिमालयन क्षेत्र में, जिसकी वजह से जो है मेल्टिंग बहुत तेजी से हो रहा है स्नो का, और आने वाले टाइम में इट विल हार्म, इसका बुरा प्रभाव भी पड़ेगा एनवायरनमेंट पे, जो मरीन लाइफ है, मरीन लाइफ कह रहा हूँ, यहाँ की जो इकोसिस्टम है उसको डिस्टर्ब करेगा, इवन रिवर जो है, क्योंकि फर्दर इसी पे डिपेंडेंसी जो आपके प्लेन्स में लोग रहते हैं उनकी है। पॉइंट इज क्लियर? चले नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, Merapi volcano which erupted recently is located in. Option A student, option A है Indonesia, B South Sudan, C Democratic Republic of Congo, D Japan. Question number 46 students kindly answer. Shanul Rana World Bank बता रहे हैं, बिल्कुल सही शानुल जी। Merapi volcano Indonesia, Indonesia answer आ रहे हैं सभी के ही। हाँ जी स्टूडेंट्स, सो बिल्कुल सही, इंडोनेशिया जो है मेरापी वोल्केनो जो है इंडोनेशिया में ही आया। अभी हमने बात की थी 130 एक्टिव वोल्केनो है और बहुत ही ज्यादा डिजास्टर किया इसने। यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं 1500 मीटर तक जो है क्रेटर इसका है, देख सकते हैं आप स्टूडेंट्स ये इमेज में, और लावा निकलते हुए, ठीक है। और ये इंडोनेशिया का सबसे एक्टिव वोल्केनो इसे कहा गया है, ठीक है। और सेंट्रल जो जावा पार्क है वहां पर बेसिकली इसने नुकसान पहुंचाया, और भी बहुत सा जो नियर बाय क्षेत्र था खाली सरकार ने कराया, ठीक है, रेड अलर्ट जारी किया ताकि किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो सके। एक लंबे समय से नहीं हुआ था किसी भी प्रकार का इंडोनेशिया में इरप्शन, ठीक है। मैंने बताया 400 साल तकरीबन हो गए, 1548 में लास्ट इरप्शन हुआ था, उसके बाद से कोई इरप्शन हुआ नहीं, तो more than 400 years we can say that हो चुका है। चलिए स्टूडेंट्स अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर 47। Question number 47, sea note seen recently in news is temperate cyclone region in Atlantic Ocean, B marine algae bloom, C newly discovered coral species, D none of the above. Question number 47 students.
ठीक है, question number 47, kindly answer students. Atlantic Ocean, marine algae bloom, newly discovered coral species, क्या आंसर होगा? एल्गी ब्लूम बता रहे हैं शुभम 47, पंकज बी, सभी का आंसर शुभम। चलिए बिल्कुल सही स्टूडेंट आपका आंसर है B is the right answer, marine algae bloom. अभी स्टूडेंट जो आपका सी ऑफ मरमरा है जो कि जोड़ता है आपके दो इंपॉर्टेंट सीज को, ठीक है, जिसका बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस भी है अगर हम जियोपॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ये सी ऑफ मरमरा है, ब्लैक सी को एजियन सी के साथ ये जोड़ता है। अभी स्टूडेंट सी ऑफ मरमरा में क्या हुआ, बिकॉज ऑफ जो क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट है या पॉल्यूशन ज्यादा बढ़ गया इस क्षेत्र में, उसकी वजह से जो है ज्यादा न्यूट्रिशन ओवरलोड हो गया और उसकी वजह से एल्गी जो हम देख सकते हैं, एल्गी जिसे हम कहते हैं या, अ, <clears throat> सी स्नॉट भी कह देते हैं, ये बहुत ही ज्यादा तादाद में पूरे आपके मरमरा सी में फैल गई, ठीक है, इसलिए खबरों में रहा। पहले भी ऐसा नहीं कि फर्स्ट टाइम ऐसा रहा है, पहले भी सी स्नॉट इस क्षेत्र में होता है, बट अभी फिर से है बहुत बड़ी तादाद में सी स्नॉट हमें देखने को मिलता है, जो कहीं ना कहीं मरीन लाइफ को डिस्टर्ब करता है यहाँ। चलिए स्टूडेंट 48 question, which bacterium is used in controlling dengue by manipulating the mosquito breeding technique? Option A students kindly answer all the questions. Stereo, uh, Streptomyces, Wolbachia, Rhizobium, none of the above. Question number 48 student. हाँ जी, Sea of Marmara students. Question number 48 आपकी स्क्रीन पे आंसर करेंगे। तो स्टूडेंट्स बी जो है आपका Wolbachia is the right answer. जिन जिन का आंसर बी है बिल्कुल सही है, वोल्बाचिया, ठीक है। सो वोल्बाचिया स्टूडेंट जो है तकरीबन अभी रिसेंटली इंडोनेशिया के योग्याकार्टा जो क्षेत्र है जहां पर वोल्केनो भी आया था, वहीं पर स्टूडेंट 77% रिडक्शन हुआ है डेंगू का। अब इसका कारण क्या है कि मॉस्किटो में वोल्बाचिया नामक का बैक्टीरिया जो है वो इंसर्ट किया जाता है, देन उनको रिलीज कर दिया जाता है। तो जब उनकी ब्रीडिंग फर्दर होती है और वो जो है उनके अंदर जो डेंगू, अ, को फैलाने वाला एलिमेंट होता है उसे खत्म कर देता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा तरीका ईजाद किया। 77% बहुत बड़ा रेशियो होता है स्टूडेंट किसी एक देश में, 77% रिडक्शन जो है डेंगू का देखने को मिला ट्रायल बेसिस पे ही। तो वोल्बाचिया जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल रहा। चलिए student 49, IUCN classified salt water crocodile as a species critically endangered, B vulnerable, C endangered, D least concern. Question number 49 students answer करेंगे। I, IUCN classified salt water crocodile किस कैटेगरी में रखा है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल को? पूनम चौधरी जी फ्रॉग स्पीसीज नहीं है जी, मॉस्किटो है।
हाँ जी स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर डी है स्टूडेंट्स, लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में इसे रखा गया है। और, अ, उड़ीसा गवर्नमेंट अभी रिसेंटली जो है 1000 रुपए का इनाम भी रखा है अगर आप काम करते हैं for the protection of these gharials, ठीक है, जिनकी स्नूट लंबी होती है स्टूडेंट, घड़ियाल इनकी स्नूट के लिए इनको कहा जाता है, घड़े की आकार की आगे टॉप इनका होता है, उससे घड़ियाल नाम पड़ा है। तो तीनों ही स्पीसीज जो हैं घड़ियाल, मगर क्रोकोडाइल और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, वो भारत में पाए जाते हैं। स्टेटस आप देख सकते हैं, लीस्ट, अ, रेड डेटा लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है घड़ियाल का, मगर क्रोकोडाइल का वल्नरेबल है और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल का लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में आता है स्टूडेंट। तीनों ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट ये। चले अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 50, IUCN categorize black soft shell turtle as an dash species. हाँ जी स्टूडेंट आंसर करेंगे। Option A near threatened, B vulnerable, C endangered, D critically endangered. Question number 50 students, question number 50। हाँ जी उड़ीसा में ही है तीनों जी, अक्षय कपूर जी आंसर करेंगे student. So D student critically endangered, IUCN जो ब्लैक शेल सॉफ्ट शेल की, अ, है आपकी टर्टल, उनको, अ, क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है। अभी हायग्रीव माधव टेंपल कमेटी है स्टूडेंट असम की, यहाँ पर एक बेसिकली पॉन्ड है स्टूडेंट, वहाँ पर बहुत ज्यादा ये सॉफ्ट शेल के जो हैं पाए जाते हैं, अ, आपके टर्टल्स, और उनके कंजर्वेशन पर लगातार जो है यहाँ की गवर्नमेंट काम कर रही है, ठीक है। असम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी इस पे बहुत ज्यादा काम कर रहा है ताकि ब्लैक सॉफ्ट शेल टर्टल जो कि क्रिटिकली इंडेंजर कैटेगरी में है उनका जो, अ, ब्रीडिंग है हो सके और ज्यादा से ज्यादा उनकी पॉपुलेशन में इंक्रीज किया जा सके, ठीक है। एटलीस्ट 1000 ब्लैक सॉफ्ट शेल जो है बढ़ाने हैं 2030 तक, ये टारगेट रखा गया है। क्लियर है स्टूडेंट्स? चलिए और <clears throat> इनके प्रोटेक्शन की बात करें स्टूडेंट, प्रोटेक्शन का स्टेटस मैंने आपको आईयूसीएन का बता ही दिया, लेकिन साथ ही साथ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का जो स्टेटस है वो है लीगल प्रोटेक्शन की कैटेगरी में रखा गया, ठीक है। स्पेशली यहाँ पे स्टूडेंट टेंपल प्रीमिसेस में एक पॉन्ड है जहाँ पर बहुत से ये जो आपके टर्टल्स हैं आपके देखने को मिलते हैं। तो चलिए student, here we complete our today session. I hope आपको कुछ नई जानकारियाँ मिली हों, कुछ सवाल आपके रिवीजन हुए हों अच्छे से जो तकरीबन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसी प्रकार से डेली आप हमारे साथ इन सेशंस के साथ जुड़े रहिए स्टूडेंट्स, ताकि आपकी एक अच्छी रिवीजन हो सके बिफोर द HPAS prelims exam. आज के लिए इतना ही students, thank you very much. और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर करें स्टूडेंट, ताकि हमें भी इंकरेजमेंट मिले कि हम और ज्यादा वीडियोस आपकी, आपके लिए ला, ले, ले, लाके आ सके। चलिए स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, thank you very much, thank you all, thank you all.